हेलो एवरिवन वेल्कम बैक टु माई चानल सुबह सुबह का टाइम है और मैं यहाँ बनाने जा रही हूँ आज चीले तो मैंने इसमें सूजी बेसन और थोड़ा सा आटा लिया है साथ में इदर रख दिया है छोले उबलने के लिए क्योंकि लंज भी बनाना है और ब्रिकफास्ट कर रही हूँ मैं और मेरी बेबी पीहू आज है सैटरडे अपनी मैंने चाय चड़ा दी है यहाँ पर तो मैं यह यहाँ पर चाय प्यूँगी और पीहू के लिए चीला सॉस से दूँगी चलिए फटा फट से ब्रिकफास्ट कर लेते हैं फिर आप से मिलती हूँ तो चीला यहाँ पर बहुत ज़्चाद के लिए तो आप चाहें तो आप मुंकी डल का बेसन का सुजी का इसी भी चीच का चिला बना सकते हैं अबने ब्रिकफास्ट में तो मैंने यहाँ पीधू को ब्रिकफास्ट दे धिया है और पिधू अपनी फ्रेंड के साथ ठेल रह रही है गुद मॉर्निंग फ्रेंड विलकम बैक टू माई चानल और मैं ब्रिक्फास्ट बना रही हूं जैसा कि आपने देख लिया है आज है सैटरडे सुबह का टाइम है सवा नौ पॉने नौ सॉरी सवा नौ साड़े नौ का टाइम है और पीहू और पीहू की फ्रेंड खे पारी है तो चलिए दोदो लोग खेलती है और मैं जल्दी से अपना ब्रिक्फास्ट बना लेती हूं फिर आपसे मिलती हूं तो आज लंच में छोले चावल बन रहे है तो आज लंच में छोले चावल बन रहे हैं मसाला फ्राय कर रही हूं मैं मसाला बाल लंच कर दो दोड़ारै कर अजय है तो लंच में घ्याओर्द अज़ाराव्ट्ट महां ए्याओब बन टूछ खेला जित कर रहे हूं मुत कर वें बना तो शोड़ावल बना तो फ्रेंड्स मैंने अपना लंच का भी प्रप्रेशन कर लिया है चाबलों में भी सीटी लगाने को रख दिया है क्योंकि आज पीओ के डैडी को जाना भी है तो वो लंच लेकर के जाएंगे और आज पीओ के स्कूल में है पैरेंट्स मीटिंग सैटर्डे है तो मुझे उस तो यहां यह दोनों खेल रही है और अब प्रिशा के जाने का टाइम हो गया है मतलब कि पीओ की फ्रेंड जो है वो अपने घर जाएगी तो मैं पीओ को रेडी करने जा रही हूं क्योंकि हमें निकलना है पैरेंट्स मीटिंग के लिए और पीओ के डैरी का लंच भी में त वेलकम बैक बहुत टाइम के बाद रिकॉइड कर रही हूं सवा ग्यारा बच गया है देखो तो बहुत टाइम भी नहीं हुआ है मैं रेडी हो गई हूं पीओ के स्कूल जाने के लिए और पीओ की फ्रेंड जा चुकी है और पीओ भी तयार है पीओ से हाई तो अभी हम लो मिटिंग में तो मैं निकल चुकी हूं और अभी साड़े ग्यारा बच रहे हैं बहुत तेज धूप है तो बस मैं जल्दी से जाओंगी और फिर मैं ज्यादा रिकॉर्ड नहीं करूंगी अभी मैं स्कूल पहुचने वाली हूं फिर उसके बाद मैं सीधे वापस अपने घर आ गई थी तो मैं घर पहुच करके फिर आप से मिलती हूं हम लोग वापस आ गये हैं पैरेंट्स मीटिंग से और सब कुछ ठीक था उसका प्रोग्रेस कार्ट देखा और मैंने यहां पे कुछ कैरेट और रेडिस लिया है चलिए घर पे चलते हैं और रखते हैं समान बिल्कुल भी नहीं अब भी थोड़ा सा पानी पीते हैं बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है और टाइम हो रहा है पॉने एक का अब मुझे लंच करना होगा तो अभी 10-15 मिनिट बाद हम लोग लंच करेंगे वेल्कम बैक गुड़ इवनिंग शाम हो चुकी है साड़े पांच का टाइम हो रहा है मैंने चाय पीली है बस मैं बैखी थी तो मैंने सुचा चलो आप लोगों से पहले थोड़ी बाते कर लेते हैं क्योंकि आपने मेरा टाइटल देखा होगा तो आप लोग थोड़ा सा सर्प्राइज हो गए होंगे कि मैंने ऐसा टाइटल क्यो डाला है तो ऐसी कोई बात नहीं है कि मैं बहुत दुखी थी कि मुझे बेटी हो गई ऐसा कुछ नहीं है बेटियां तो देवी का रूप होती मैं खुद एक बेटी हूँ तो उस चीज को मैं बहुत बहुत ब्लेस्ट फील करती हूँ कि मुझे बेबी गर्ल है लेकिन कुछ बाते हैं कि बेटी हो गई तो थोड़ा सा टेंशन था क्यों मैं दुखी थी हुआ क्या था जब भी हुई थी थी ना तो उसके यह यह एर है थी मैं सोची अरृ यह क्या हो गया तो आशी ही हिए है क्यों आशा है chat वह ऍले समय के साथ तीन महीन में मालिश कर कर के मैंने उसको अंध्या से मालिश किया ममी ने मेरी मालिश किया तो वो ठीक हो गया मैं थोड़ा सा अपसेट ती लेकिन चलता है बपने व्र्था होता तो कि बेबी गर्ड हुई है और आप लोग के साथ ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ है क्या कि आपका बेबी हुआ और आप परेशान हुए हो तो मुझे कॉमेंट करके जरूर परताईएगा और आज सैटरडे है बट मैं कल संडे में यह व्लॉग नहीं डालूंगी तो यह आपको मं आप लोग के लिए जो गुड नियूस थी तो अगर आप लोग में आना चाते हैं तो मैं फिर से कहना चाहूंगी कि आप अपनी जो क्लिप है वीडियो क्लिप है वो मुझे शूट करके भेजिए चाहे वो इमेल के थुरू कर दीजिए या फिर इंस्टा पर डियम कर दीज तो देखते हैं सबसे पहला मैं क्लिप कौन भेजटा है और किसका डालती हूं तो आप लोग अपनी क्लिप मुझे भेजिएगा अगर आपने वो व्लॉग नहीं देखा तो मैं उसकी लिंक अपने डिसर्प्शन बॉक्स में भी डाल दूँगी आप ज़रूर एक बाद चे तो व्लॉग के लाज तक बने रहिएगा और अच्छा लगे तो लाइक करिएगा चलिए मिलती हूं थोड़ी देर में तो अभी सवसाथ का टाइम हो रहा है और मैं बनाने जारी हूं डिनर में मूली गाजर आलू मिक्स पराठे पंजाबी स्टाइल में तो चलिए देखिए कैसे बनाती हूं सबसे पहले मैंने ये ग्रेट कर लिया है इसमें नमक डाल करके इसका पानी अच्छे से स्क्वीज क आप डाल सकते हैं और अपने हिसाब से आप इसकी जो अंदर की फिलिंग है वो बना सकते हैं और आप चाहें तो इसमें आप गोभी भी डाल सकते हैं वो भी बहुत अच्छा लगता है पनी डाल सकते हैं तो मैंने बस यहां तीन चीजें लेकर के इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये हमारा अंदर का फिलिंग तियार हो गई है और मैंने आटा भी गूत के लगा लिया अब मैं इसमें थोड़ी सी हरी धनिया डाल दूँगी जो की बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा आप लोग कैसे बनाते हैं आप लोग भी मुझे कॉमेंट करके बताईएग और अभी तक का व्लोग अच्छा लग रहा है तो प्लीस वीडियो को लाइक करिए और अपने फैमली फ्रेंड्स में भी इसको शेयर करिए मुझे आपके प्यार और सपोर्ट की बहुत जादा ज़रुरत है तो हमारे गर्मा गरम पराठे तयार हैं दही चटनी और बटर के साथ आईए आप भी हमारे साथ गर्मा गरम डिनर करिए तो ये दो पराठे मेरे हो गए और पीऊ के डाड़ी ने और पीऊ ने डिनर कर लिया है तो चलिए मैं भी फटा फट से अपना गरम गरम आलू पराथा मतलब मिक्स पराथा खाती हूँ और फिर आप से मिलती हूँ करूंगी क्योंकि बस ऐसी थोड़ा सा मन अच्छा नहीं हो रहा है मूद नहीं हो रहा है कल व्लॉग डालने का कल संडे है आप लोग कीजिए और ये व्लॉग आपको मिलेगा वंडे को देखने को तो चलिए फिर अब मैं ये व्लॉग यहीं फिनिश करती हूँ फेस को वाश करूंगी और फिर पीऊ के साथ थोड़ी सी पाते बाते रेस्ट वेस्ट करूंगी फिर आपको मिलूंगी अपने नेक्स व्लॉग में तब तक लिए टेक कियर बाई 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 और गुट नाइट